नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों बात करने वाले हैं JINDal STEEL share के बारे में। दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि एक समय ऐसा था कि दो सौ रुपये के ऊपर इस स्टॉक्स ने हम लोगों को खूब सारा पैसा कमा के दिया। अब फिलहाल में जो है कमजोरी स्टॉक्स के अंदर दिखाई दे रही है, लगातार वीकनेसेस जो है स्टॉक्स के अंदर दिखाई दे रही है। नीचे लगभग एक सौ चौंसठ रुपये से भी नीचे ये स्टॉक्स चला गया था। उसके बाद में जो है कि रिकवरी जो है स्टॉक्स के अंदर आई। लगभग बात करें ऊपर के तो एक सौ पचानवे रुपये के आसपास तक जाने के बाद में फिर वापस स्टॉक्स के अंदर प्रॉफिट बुकिंग हम लोगों को देखने को मिल रही है। करंट प्राइस की बात करें तो एक सौ चौरासी रुपये के आसपास इस समय स्टॉक्स दिखाई दे रहा है। लगभग चार परसेंट से ज़्यादा की गिरावट दिन के मूवमेंट में स्टॉक्स में बनती हुई नजर आई। पाँच दिनों की बात करें तो किस तरीके का चाल जो है स्टॉक्स के अंदर आपको देखने को मिलेगी। लगभग नीचे की बात करें तो एक सौ चौंसठ रुपये से लेकर और ऊपर की बात करें तो एक सौ तिरानवे, चौरानवे, पचानवे रुपये तक के लेवल जो है टच करने के बाद में गिरावट का सिलसिला फिलहाल में बनता हुआ नजर आ रहा है। दोस्तों दो तीन चीज़ें हैं समझने वाली बात है कि लगभग जो है सात से लेकर आठ रुपये तक का डेली का मूवमेंट स्टॉक्स के अंदर होता है, तो फिर घबराने वाली कोई ऐसी बात नहीं है। अगर आज स्टॉक्स के अंदर गिरावट हुई है, हो सकता है कि कल को फिर वापस ये रिकवर कर जाए। तो अभी फ़िलहाल में जो है हमें इसके सपोर्ट लेवल और जो है रेसिस्टेंस लेवल जो है समझने वाले हैं। अगर स्टॉक्स के अंदर गिरावट होती है तो फिर स्टॉक्स कहाँ तक जा सकता है। दोस्तों ये एक महीने का चार्ट हमने यहाँ पे खोल रखा है। लगभग दो सौ इक्कीस रुपये का ऊपर का लेवल इस स्टॉक्स में जो है चार्ट में दिखाया हुआ है। फिलहाल में जो है वहाँ से गिरावट हो चुकी है। नीचे जाने के बाद में स्टॉक्स में एक रिकवरी करते हुए नजर आए थे लगभग एक सौ नब्बे रुपये के आसपास तक जाने के बाद में, और स्टॉक्स जो है वापस आपको दो सौ दस रुपये तक गया और फिर वापस जो है लगातार जो है भयंकर गिरावट स्टॉक्स के अंदर देखने को मिली और नीचे जो है काफ़ी नीचे जाने के बाद में अब जो है कि रिकवरी जो है स्टॉक्स के अंदर हमें बनती हुई नजर आ रही है। तो नीचे के और ऊपर के दोनों के लेवल्स जो है हम कंसिडर करने की कोशिश करेंगे। तो कौन-कौन से लेवल्स हो सकते हैं, सबसे पहले हम जो है सपोर्ट लेवल्स के बारे में जानने की कोशिश करेंगे कि अगर स्टॉक्स के अंदर वीकनेसेस दिखाई देती है तो फिर स्टॉक्स जो है नीचे कहाँ तक जा सकता है। करंट प्राइस कहाँ दिखाई दे रहा है, लगभग वन एटी फोर के आसपास। पहले सपोर्ट लेवल की बात करेंगे दोस्तों कि पहला सपोर्ट लेवल कौन सा हो सकता है कि स्टॉक्स जो है नीचे कहाँ तक जा सकता है, ये लेवल आप नोट डाउन कर सकते हैं। एक सौ बयासी रुपये दस पैसे के आसपास तक ये स्टॉक्स जो है आपको नीचे जाता हुआ दिखाई दे सकता है, क्योंकि ये इसका जो है पहला सपोर्ट लेवल क्रिएट होकर आ रहा है। अगर स्टॉक्स के अंदर गिरावट होती है तो फिलहाल में मेरा ये मानना है कि एक सौ बयासी रुपये दस पैसे का लेवल ब्रेक नहीं करना चाहिए, और अगर ब्रेक भी कर लेता है दोस्तों, फिर अगर रिकवर कर, कर लेता है दिन के दिन में तो कोई ऐसी प्रॉब्लम वाली बात नहीं होती है। बट अगर रिकवर, अगर इसे ब्रेक करने के बाद में नीचे सस्टेन करता है, नीचे ही क्लोजिंग दिखाता है, तो, तो फिर जो है और भी नीचे चला जाएगा। लगभग दूसरे सपोर्ट लेवल की बात करने की कोशिश करें तो एक सौ पिचहत्तर रुपये पिचासी पैसे तक ये स्टॉक्स आपको नीचे जाता हुआ दिखाई दे सकता है। फिलहाल में दो सपोर्ट लेवल्स हैं, हमने आपको बताया। अब हम बताते हैं आपको ऊपर के रेसिस्टेंस लेवल कौन-कौन से हो सकते हैं। तो सबसे पहला टारगेट हमारा ये होगा कि लगभग एक सौ चौरासी रुपये के आसपास चल रहा है। अगर हाई की बात करें तो आज इसने लगभग नियर बाई एक सौ चौरानवे रुपये का हाई बनाया, वापस गिरावट हो गई तो हो सकता है कि फिर रिकवर करे। अगर ऊपर जाने की अगर स्टॉक्स जो है सोच रहा है तो फिलहाल में जो है वन नाइन्टी एट पॉइंट डबल फाइव का आपका पहला टारगेट दोस्तों इस स्टॉक्स के अंदर होने वाला है। अगर एक सौ अट्ठानवे रुपये तक ये जाता है, एक सौ अट्ठानवे रुपये तक के लेवल टच करने के बाद में अगर स्टॉक सस्टेन करने की कोशिश करता है तो दोस्तों दो तीन दिन के अंदर ही आपको लगभग दो सौ तीन रुपये पचास पैसे तक के लेवल ये स्टॉक्स आसानी से दिखा सकता है। फिलहाल में तो दोस्तों यही टारगेट लेवल जो है स्टॉक्स के अंदर निकल के आ रहे हैं। बेहतरीन जो है फंडामेंटल्स इस कंपनी के भी हैं, तो लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टस से स्टॉक्स को अगर आप होल्ड करेंगे तो काफ़ी अच्छा रिटर्न्स और काफ़ी अच्छा मुनाफा जो है स्टॉक से कमा पाएंगे। दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधा आपके मोबाइल पर मिल सकें। Thank you so much for watching.